नूरपुर के बागने स्कूल में पिछले काफी समें से स्कूल बस के ड्राइबर और स्कूल के प्रिंसिपल के बीच काफी गह मंगहमी चल रही है पहले प्रिंसिपल ने बस ड्राइवर को निकाल दिया, काफी दिनों तक स्कूल बस ड्राइवर दरने पर स्कूल के सामने बैठे रहे, बाद में स्कूल बस के ड्राइवर जिनके बचे स्कूल में पढ़ते थे, उनका रिजल्ट नहीं दिया गया, सभी ड्राइवर और उनके स्कूल बस के ड्राइवर और स्कूल के प्रिंसिपल के बीच काफी गहमा गहमी चल रही है पहले प्रिंसिपल ने बस ड्राइवर को निकाल दिया काफी दिनों तक स्कूल बस ड्राइवर धरने और स्कूल के सामने बैठे रहे बाद में स्कूल द्वारा बस के ड्राइवर जिनके बच्चे स्कूल में पढ़ते थे उनका रिजल्ट नहीं दिया गया डारेक्टर एलिमेंटरी दर्मशाला से तीन लोगों की टीम को भागनी बेजा तीन लोगों की टीम जिलादीस के निर्देशों के अंज़ार और स्डेम नुरुपर के अधिक्षता में डियेवी स्कूल भागनी पहुँचे और सारी जनकारी हासिल की जिल पांच बच्चे को स्कूल से निकाल दिया था उन्हें आज फिर स्कूल में बुलाया गया और अपनी अपनी कक्साओं में बिठाया गया डिप्टी डारेक्टर एलिमेंटरी दर्मशाला रासकुमार शर्मा वो ओस्डी डॉक्टर विजेंदर चंदेल ने बताया कि हमारे कार्याले को डियेवी स्कूल भागनी की शिकायत मिली थी जिल अधिस के माध्यम से डिप्टी डारेक्टर एलिमेंटरी दर्मशाला रासकुमार शर्मा वो ओस्डी डॉक्टर विजेंदर चंदेल ने बताया कि हमारे कार्याले को डियेवी स्कूल भागनी की शिकायत मिली थी जिल अधिस के माध्यम से बच्चे और उनके अभी बाब भी आये थे जिल अधिस ने हमें बीजिट करने के लिए कहा हम पिछले सनिबार को स्कूल में आये थे हमें तुरंत यही फैसला लिया कि अभी की अभी बच्चों की अड़मिशन हो जानी चाहिए प्रिंसिपल को निर्देश दिया कि इसी समें बच्चों को स्कूल में बिठाया जाए प्रिंसिपल से सर्टिफिकेट लिया कि वो बिना कंडिशन के एडमिशन कर रहे हैं और आगे ऐसा कुछ नहीं करेंगे फिर हमने आज का दिन निश्चत किया क्योंकि कुछ इशू जो अभी बापकों के थे कि क्या ऐसी प्रस्चितियां पैदा हुई कि बच्चों को निकालना पड़ा या इन होने निकाला स्थाप से भी इस विश्या पर बिचार भी मर्श किया जाएगा और बच्चों के अभी बापकों से भी चान बिनकर रिपोर्ट जिला दिश को शौप दी जाएगी और बिन्सिल साब को ये पताया है कि आपने इनको अनकर्डिशनल अभी अड़िशन करनी है और हमें सब भी बिट देना है और बैसा ही किया गया है एस ट्रेम साब के उस दिन को यहां पे पहुंस कोईते लेकिन इनका जो इनकोरी का इशू था वो अभी रहता था उसके लिए हमने एक कोश्चिनर त्यार किया है और कोश्चिनर हमने प्रिंसिल साब को दे दिया है उसका वो हमें उसका उतर देंगे उसके इसाफ से ही हम आपने अपने पूर्चों को त्यार करके जैसे भी है अपने डिबार्टमेंट हायरे, अथार्टिस को देंगे, बीसिस अब को सुखेंगे और उसके लगलग अपनी दें जाएंगे, जैसे भी इशाविशू है और हम ची चाते हैं कि बच्चों के अड्मिशन नहीं रूनी चाहिए थे, क्योंकि आर्टी-ईए के अंडर, आप किसी भी बच्छे को स्कूल से निकार नहीं सकते 1, कोई और इशू है, उसके लिए अलग से बात की जासकती है, लेकिन बच्चों को स्कूल से नहीं निकार जा उसके अनसार हमने प्रिंसिपल को कहा कि आपको तीन माह की स्टाजा भी हो सकती है और दस हाजार रुपे जरुमाना भी हो सकता है उस दिन हमने बच्चों को एडमिशन करवा दी लेकिन कुछ बहुत सारी ऐसी चीजें थी जैसे चाइल्ड हेल्प लाइन की बात करते हैं तो क कोई भी रिक़र्ड उनके पास नहीं है पोस्को एक्ट के तहथ बहुत सारी केसี่ रिजिस्टर हो सकते हैं लेकिन जब तक कमेटी ही नहीं है बच्चों के सब्शेसर के मामले सामने हो तो कौन उसको रिक़र्ड करेगा स्कूल का बहुत सारा अर्क उपलम नहीं है लेकिन कुछ inquiry की issues थे जो आज हम लोग देख रहे हैं बहुत सारी चीज़ आसी देखी की तो child help line की हम बात करते हैं बच्चों की care and protection की बात करते हैं कहीं भी child line का number display नहीं हुए बच्चों को पता ही नहीं कि child line नाम की कोई चीज है और कभी discuss नहीं होता है नूरपुर के SDM ने बताया कि ये मामला काफी समय से pending था और आज इस मामले की च्छानबिन करने के लिए आए हैं तरमसाला से जिलादीश ने team busy है जो की च्छानबिन कर रही है हमने दोनों बक्षों को बिठा कर बात की है और जो समस्याई थी उनने समापत कर दिया है बच्चों को स्कूल में अडमिशन मिल चुकी है बेटी पड़ाओ बेटी बचाओ के तहत स्कूल परदानचारे को जरूरत मन बेटियों की अडमिशन के लिए बोल दिया है ये मामला काफी समय से pending था और आज मैं आया हूं समाम एकचादवीन के लिए हमारे साथ इसके लाबा जो है चाइड हील्प मेंग समस्ताना ची आयते एंजियो यूनिन से भी जो प्रेजिट रमादर राना ची वो यहां पर आये थे हमने दोनों पक्षाओं के बढ़ा कर बात की है बहुत सारे इशूस थे तो समस्त इशूस को सेटिल कर लिया है कुछ बेटियों को जो है स्कूल में एडमीशन दिमिल चुकी है जो पांच बचे जो जिनको स्कूल से निकाला गया था बेशिट लिल्वादी के लिए है कुछ और बेटियों को भी है बेटी बढ़ाओ के तहत है कुछ और बेटियों को हम ने एडमीशन के लिए इंको गुण बढ़ा है और कुछ अँछ पेडिनिग इसूस थे थे बहुत रहत हैं सारे इसूस को जो हम भी सेटिल कर लिया हुए है